हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके अपने English YouTube channel English platform by Ravi sir पर। आज की जो हमारी क्लास रहेगी दोस्तों वो नाउन पर बेस्ड रहेगी और इस क्लास के दौरान हम सीखेंगे noun cases में possessive case को। दोस्तों यकीन मानिएगा, possessive case noun cases में सबसे इंपॉर्टेंट केस होता है और यहीं से बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर में देखने को आपको मिलते हैं। पेपर चाहे आपका किसी भी लेवल का हो, यहाँ से क्वेश्चन ना आए नाउन से, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो दोस्तों आओ चलते हैं अपने possessive case की तरफ। साथियों, possessive case रिप्रेजेंट करता है ओनरशिप को या रिलेशनशिप को। हाँ जी दोस्तों, रिलेशनशिप को या ओनरशिप को। ओनरशिप मतलब मालिकाना हक। अगर मैं कहूं ये मार्कर किसका है, ये मार्कर किसका है, आप किसके हो, ये मोबाइल किसका है, ये लैपटॉप किसका है, तो जो मालिकाना हक होता है साथियों उसको रिप्रेजेंट करता है आपका possessive case, राइट। अब देखिए जो पोजेशन होता है मेरे प्यारे साथियों, जो पोजेशन होता है वो लिविंग बीइंग का होता है, नॉन लिविंग बीइंग का भी होता है, और कुछ और फ्रेजेस मैंने यहाँ पर लिखे हैं जो डिसाइड आपको करना है कि कौन से ठीक है कौन से गलत है। तो सबसे पहले हम पोजेशन की बात करते हैं लिविंग बीइंग का। दोस्तों लिविंग बीइंग का जो पोजेशन होता है वो नाउन प्लस नाउन अपॉस्ट्रोफी और एस। अब ये जो ऊपर मैंने एक छोटा सा कॉमा लगाया है साथियों, ये इस तरीके से इसको कहा जाता है अपॉस्ट्रोफी। क्या कहा जाता है साथियों? अपॉस्ट्रोफी, राइट। और इधर फिर ये है दोस्तों आपका एस, अपॉस्ट्रोफी एस, ये आपको दिखाता है रिलेशनशिप या ओनरशिप को, ठीक है। और फिर आता है मेरे प्यारे साथियों पोजेशन, राइट। तो noun apostrophe S plus possession. अगर एग्जांपल की हम बात करें तो राहुल कार, तो यहां पर जो ये अपॉस्ट्रोफी एस लगा हुआ है मेरे प्यारे साथियों, ये लिविंग बीइंग राहुल जो नाउन है उसके साथ है, और इसका मतलब यहां पर है बेटा का के की, इस थोड़ा सा गैप के साथ बोले का के खी, ऐसे नहीं का के खी, राइट। तो इसका मतलब अभी राहुल की कार, राइट। रोहन्स जीएफ, फीलिंग मत लेना, ग्रैंडफादर है इसका मतलब यहाँ पर, ठीक है। तो रोहन्स जीएफ, रोहन के ग्रैंडफादर, ठीक है। तो रोहन यहाँ पर क्या है अभी लिविंग बीइंग है दोस्तों। तो यहाँ पर आपका ये जो अपॉस्ट्रोफी एस है मेरे प्यारे साथियों, वो दिखा रहा है भी मालिकाना हक को, ठीक है, ओनरशिप को, यानी कार पर किसका हक है, कार का मालिक कौन है, राहुल, ठीक है। और यहां पर बात हो रही है दोस्तों रिलेशनशिप की, ठीक है।
ये जो ग्रैंडफादर ये किसके हैं भाई? रोहन के हैं। एक सेंटेंस देखते हैं दोस्तों, आई सो सीमा's ब्रदर, तो किसका भाई भाई? सीमा का। तो इस अपोस्ट्रोफी एस ने हमें क्या दिखाया यहाँ पर? रिलेशनशिप यहाँ पर दिखाया है साथियों। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इतना समझ आया होगा। आगे हम चलते हैं पोजीशन ऑफ नॉन लिविंग। अब जब नॉन लिविंग का पोजीशन हम दिखाते हैं साथियों तो इसका उल्टा हो जाता है। और जैसे मैंने यहाँ सेंटेंस लिखा है ट्रीज सीड, ठीक है, ट्रीज सीड। अब जो ट्री है वो तो भी नॉन लिविंग है। देखिए बायोलॉजी में आप पढ़ते हो कि भी ट्री जो है वो लिविंग बीइंग है, लेकिन हम इंग्लिश की बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर, तो ये कहना गलत होगा, ठीक है, ये तो यही बात हो गई भाई, राइट। तो फिर राहुल में और ट्री में फर्क क्या रहा? राहुल लिविंग बीइंग है, ट्री नॉन लिविंग बीइंग है, तो हम इस बात को गलत यहाँ पर मानेंगे, टेबल्स डिजाइन इस बात को गलत मानेंगे। और दोस्तों किस तरीके से हम नॉन लिविंग का पोजीशन दिखाते हैं उस पर बात करते हैं। अब ये जो पोजीशन होता है दोस्तों इसको यहाँ पर सबसे पहले रखें आप, ठीक है, इसको सबसे पहले रखें, और जो अपोस्ट्रोफी एस आपका है उसको हटाकर दोस्तों चेंज कीजिए कि इसमें प्रेपोजिशन ऑफ में, और फिर आपका यहाँ पर जो ये नाउन है वो एज इट इज पीछे आ जाएगा। तो ये जो पोजीशन होगा वो होगा आपका नॉन लिविंग बीइंग का। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ आ गई होगी। तो आप यहाँ पर करोगे क्या कि भाई सबसे पहले इस पोजीशन को यहाँ किया, यस सेट, फिर इसको कन्वर्ट किया भाई ऑफ में, और लास्ट में इस ट्री को रख दिया दोस्तों। तो क्या बना भाई, सेट ऑफ द ट्री, ठीक है। अब ये दी कहां से आया है, ये जो दी वर्ड है बेटा ये कहां से आया, ये इस ट्री की वजह से आया, क्योंकि नाउन है, इस नाउन है तो भी उसकी वजह से कोई ना कोई आर्टिकल तो आएगा, और इनफैक्ट यहां पर भी आएगा दोस्तों, ठीक है। अब शेड और दोस्तों एक होती है शैडो, शेड और शैडो में क्या फर्क होता है भाई, जो नॉन लिविंग बीइंग की होती है दोस्तों वो होती है शेड, और जो लिविंग बीइंग की होती है भाई इंसान की क्या होती है, शैडो, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं साथियों। अब जो पोजीशन है आप लोगों का, यस, अब जो पोजीशन है वो ये चार चीजें और हैं भाई। टाइम बताने वाले शब्द के साथ अपोस्ट्रोफी एस लग सकता है, प्लेस बताने वाले शब्द के साथ में अपोस्ट्रोफी एस लग सकता है, हेवनली बॉडीज या भी सेलेस्टियल बॉडीज इनको कहा जाए इनके साथ में अपोस्ट्रोफी एस लग सकता है, या इडियम्स के साथ में भी अपोस्ट्रोफी एस लग सकता है, और इसको बिल्कुल ठीक माना जाता है। हालांकि ये सब नॉन लिविंग होते हैं लेकिन इसको बिल्कुल ठीक माना जाता है, और इस सब की वजह होती है दोस्तों पर्सोनिफिकेशन।
भाई इनको पर्सोनिफाई किया जाता है प्यारे साथियों यहाँ पर, ठीक है। पर्सोनिफिकेशन की सबकी वजह होती है। पर्सोनिफिकेशन का मतलब क्या होता है, जब किसी नॉन लिविंग बीइंग का बिहेवियर लिविंग बीइंग की तरह दिखाया जाए तो वो होता है पर्सोनिफिकेशन। एक फिगर ऑफ स्पीच भी होती है ये, राइट। अब कुछ मैंने यहाँ पर फ्रेजेस लिखे हुए हैं, ठीक है, जिनके अंदर आप पाएंगे भी या तो टाइम से रिलेटेड नाउन है या प्लेस से, हेवनली बॉडीज है या फिर ईडियम है, और सबके साथ में अपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है, ठीक है। तो ये ठीक माने जाते हैं, लेकिन यहाँ इनकी भी एक वजह होती है प्यारे साथियों। पहले वीडियो को पॉज करें और इनको एक बार आप सोल्व करने की कोशिश करें कि कौन सा फ्रेज यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग ठीक है और कौन सा फ्रेज गलत है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने वीडियो को पॉज किया होगा और पहले अपने दिमाग को यहाँ घुमाया होगा, ठीक है। अब मैं आपको ले चलता हूं साथियों उस फैक्ट की तरफ कि कौन सा फ्रेज इसमें से ठीक माना जाए। यस, इन चारों को लेकर कौन सा फ्रेज यहाँ पर ठीक माना जाए उसकी बात करते हैं साथियों। भी नॉन लिविंग नाउन के साथ में अपोस्ट्रोफी एस और पोजेशन उस कंडीशन में ठीक माना जाएगा जिस कंडीशन में ये जो पोजेशन है ना दोस्तों, यस, ये जो पोजेशन है ये रिलेटेड होना चाहिए ह्यूमन बीइंग से। भाई ये जो पोजीशन है प्यारे साथियों ये रिलेटेड होना चाहिए ह्यूमन बीइंग से, ठीक है। ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड ये पोजीशन होना चाहिए, तब ये जो कंडीशन है ये ठीक मानी जाती है। तो आओ दोस्तों चलते हैं फर्स्ट, फर्स्ट फ्रेज पर, इंडियाज पॉपुलेशन। इंडियाज पॉपुलेशन। अब दोस्तों देखो ये जो पोजीशन है इस पॉपुलेशन लोगों की ही होती है भाई, इस लोग ही पॉपुलेशन बढ़ाने का काम करते हैं, राइट। तो पॉपुलेशन किसकी होती है दोस्तों, लोगों की ही होती है, ह्यूमन बीइंग से ये रिलेटेड है। तो ये जो आपका फ्रेज है बिल्कुल ठीक माना जाएगा भाई, राइट। हालांकि आगे जो इंडिया है वो एक प्लेस को बताने वाला शब्द है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ठीक है क्योंकि ये जो पॉपुलेशन है ये ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड है भाई, ह्यूमन बीइंग की ही पॉपुलेशन होती है। दिल्लीज टेम्परेचर, इस दिल्लीज टेम्परेचर, अब जो टेम्परेचर है दोस्तों, इस क्या वो ह्यूमन बीइंग का उसमें कोई रोल है? ये सोचकर देखिएगा, बिल्कुल भी नहीं भाई। टेम्परेचर तो प्राकृतिक है, अपने आप वो घटता है, अपने आप वो बढ़ता है। तो ये फ्रेज दोस्तों गलत होगा और इस फ्रेज को ठीक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये वाला जो तरीका है अपनाना पड़ेगा। पोजीशन को आप पहले रखें भाई, yes temperature, the temperature of Delhi, The temperature of Delhi. आगे दोस्तों दिल्ली's पोल्यूशन, इस दिल्ली's पोल्यूशन, अब ये जो पोजीशन है पोल्यूशन, इस, इस पोल्यूशन को, इस पोल्यूशन को बढ़ाने में किसका हाथ है? आपका हाथ है, मेरा हाथ है, हम सबका हाथ है। तो दोस्तों ह्यूमन बीइंग से ही पोल्यूशन बढ़ता है, राइट। आगे जयपुर हिल्स, जयपुर हिल्स, अब जयपुर की हिल्स को बनाने में हमारा क्या हाथ है? क्या आप वहां पर जाकर पहाड़ों को बनाकर आए? क्या हम बनाकर आए? बिल्कुल नहीं, वो प्राकृतिक हैं। तो ये गलत माना जाएगा साथियों, और इसको क्या कहोगे भाई आप? दी हिल्स ऑफ जयपुर, तो ये इस तरीके से लिखा जाएगा। आगे वन डेज लीव, अब ये टाइम से रिलेटेड है भाई, वन डेज लीव, हमें बस पोजीशन को देखना भी, लीव लीव इंसान ही लेते हैं, ठीक है, तो बिल्कुल ये अपने आप में ठीक है। मंडेज वर्क, वर्क यानी काम, काम कौन करता है भाई? इंसान ही करता है, बिल्कुल ठीक है। जनवरीज ड्यूरेशन, अब इसको देखिए भाई, जनवरीज ड्यूरेशन, क्या हम चाहकर भी जनवरी के महीने को 31 से 30 का बना सकते हैं? क्या हमारे हाथ में है ये? बिल्कुल नहीं। तो दोस्तों ये फ्रेज गलत होगा और आप इसको क्या कहोगे भाई? The duration of, duration of January. Next पे चलते हैं, मून्स अट्रैक्शन, सेलेस्टियल बॉडी बाय नाउन के अंदर यहाँ मून अट्रैक्शन, अट्रैक्शन जो पोजीशन है दोस्तों वो देखो ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड भी अट्रैक्ट ह्यूमन ही होता है। यस, आप भी किसी के पीछे अट्रैक्ट है, तो बिल्कुल ये फ्रेज ठीक है। एट एन आर्म्स लेंथ, ये दोस्तों एक ईडियम होती है, इनफैक्ट दोनों ही सेंटेंसेस के अंदर ईडियम है, तो ये तो बिल्कुल आप आंख बंद कर कर ही ठीक कर देंगे, ठीक है भाई। जो ईडियम है ना वो तो सारे ही ठीक होते हैं, अगर इसके साथ में अपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है, एट आर्म्स लेंथ थोड़ी सी दूरी पर, एट स्टोन्स थ्रू, ठीक है, इसका मतलब क्या अभी थोड़ी सी दूरी पर, राइट। आर्ट्स ब्यूटी, अब ब्यूटी को कौन पहचानता है? आप पहचानते हैं, यानी इंसान पहचानता है भाई। आर्ट्स ब्यूटी बिल्कुल यहाँ पर ये ठीक है। मनालीज क्राउड, क्राउड किसका होता है भाई? लोगों का होता है, बिल्कुल ठीक है। न्यू ईयर सेलिब्रेशन, सेलिब्रेशन कौन करते हैं? ये सेलिब्रेशन कौन करते हैं? ह्यूमन बीइंग करता है, बिल्कुल ठीक है। दिल्लीज फॉरेस्ट, इस दिल्लीज फॉरेस्ट, अब जो फॉरेस्ट है भाई वो अपने आप उगते हैं, वो प्राकृतिक हैं, हम, हम लोगों का उसके अंदर कोई भी रोल नहीं होता, तो ये फ्रेज दोस्तों यहाँ पर गलत होगा। तो आप लिखोगे भाई the forest of Delhi, the forest of Delhi, आप इसको इस तरीके से ठीक करेंगे क्योंकि नॉन लिविंग बीइंग यहाँ पर होगा, ठीक है भाई। ये जो पोजीशन है इस ये ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड नहीं है। आगे भी कश्मीर ट्रीज, यस दोस्तों कश्मीर ट्रीज, तो इन कश्मीर ट्रीज पोजीशन ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड नहीं है, तो ये फ्रेज भी गलत होगा। और आप क्या करो, कहोगे भाई यहाँ पर the trees of Kashmir, the trees of Kashmir. हाँ, अगर यहाँ पर ट्रीज की जगह दोस्तों मान लो मैं कहूँ भी अटैक, कश्मीर अटैक, तो ये बिल्कुल ठीक है। अटैक कौन करता है? हम लोग ही करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बड़ी अच्छी लगी होगी और आपको बड़े कम टाइम में बहुत अच्छा एक कंसेप्ट समझ आया होगा। साथियों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, good night, love you all.